Namaskar Doston, Uttarkashi के टनल में फंसे 41 मजदूरों को निकालने की अब तक कोशिशें ही चल रही हैं और Godi Media सवाल पूछने के बजाय स्टूडियो में खड़े होकर नौटंकियां कर रहा है। टीआरपी का नाच शुरू हो गया है। मजदूर निकलने वाले हैं, अब निकलने वाले हैं, तब निकलने वाले हैं, एक घंटे में निकलने वाले हैं, आधे घंटे में निकलने वाले हैं, चिल्ला चिल्ला कर बाकायदा एनिमेशन के सहारे पूरी की पूरी पिक्चर दिखाई जा रही है। लेकिन एक बार भी किसी ने सवाल नहीं किया कि आखिर अब तक उन मजदूरों को निकाला क्यों नहीं जा सका। मजदूरों को टनल से निकालने की हर कोशिश में हम फेल क्यों साबित हुए। अमेरिका से मंगाई गई महंगी मशीनें भी बंद हो गईं। मजदूरों को निकालने के लिए दूसरे जुगाड़ ढूंढे गए। अब जरा इधर देखिए, Godi Media की गोदीगिरी पर गौर करिए। जीत गई जिंदगी, निकाले गए मजदूर, भगवान का मिला आशीर्वाद, दुआ हुई कबूल, सुरंग चीरकर बाहर निकाले मजदूर। रेस्क्यू का आखिरी चरण, आधी रात मिली खुशखबरी। ये वाली खबर दोस्तों आज से तीन दिन पुरानी है, जब एक भी मजदूर बाहर नहीं निकाला गया था। लेकिन Godi Media को क्या मतलब है, उन्हें तो बस टीआरपी चाहिए, खबर झूठी हो या सच्ची कोई फर्क नहीं पड़ता। दोस्तों ये नौटंकी तो फिर भी ठीक है, लेकिन इतनी नौटंकी के साथ ही अगर एक बार पूछ लेते कि देश के चौकीदार क्या कर रहे हैं, कभी क्रिकेट के मैदान में, कभी चुनावी सभा कर रहे हैं, तो कभी पायलट बन के घूम रहे हैं। अच्छा हुआ उत्तराखंड में विपक्षी पार्टी की सरकार नहीं है, अगर होती तो मोदी जी पहाड़ की सुरंग में घुसकर मजदूरों को निकाल लाते और Godi Media टीवी पर तब भी डंका ही बजवा रही हो। लेकिन अफसोस की बात है कि ये मजदूर पिछले सत्रह दिन से सुरंग में फंसे रहे। सीएम Pushkar Singh Dhami कभी फोन पर मजदूरों से बात करते रहे, टनल के गेट पर बाबा बौखनाग के मंदिर पर हाथ जोड़कर पूजा अर्चना करते रहे और रेस्क्यू की दुआएं मांगते रहे। प्रधानमंत्री ने भी प्रार्थनाएं की। Godi Media इन सब की प्रार्थनाओं पर खबर चलाता रहा, लेकिन दिवाली से वो बेचारे मजदूर जिंदगी और मौत के बीच में फंसे हैं। उनके परिवार वाले सुरंग के बाहर खड़े होकर हफ्तों से उनके बाहर निकलने का इंतजार कर रहे हैं। उनको अब ना प्रार्थनाओं पर भरोसा हो रहा है, ना ही किसी की सांत्वना अच्छी लग रही है। अब वो बस बाहर निकलना चाहते हैं। दुनिया में डंका बजवाने वाले हमारे विश्वगुरु की सरकार एक सुरंग में छेद करने में नाकाम साबित हुई है। इस बात से आपको समझ जाना चाहिए दोस्तों कि क्या सच में डंका बज भी रहा है। ये सारी की सारी चमक Godi Media की फैलाई हुई है। दोस्तों उन मजदूरों को हर वक्त ये लग रहा है कि शायद आज वो बाहर आ जाएंगे, लेकिन हर दिन उनकी उम्मीदें टूट रही हैं। इधर मजदूर परिस्थितियों से लड़ रहे हैं, उधर हफ्तों से कोशिशें चल रही हैं और Godi Media बस नौटंकी में लगा हुआ है कि ये होता है मीडिया का कर्तव्य। खुद को देश का मुख्य मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया कहने वाले ये चैनल मीडिया वाला कौन सा कर्तव्य निभा पाए हैं? खुद को बढ़ के पत्रकार समझते हैं। सूट बूट पहनकर ग्रीन स्क्रीन के सामने सुरंग की खुदाई दिखाने वाले एंकर एंकर आए, क्या एक बार भी ये सवाल पूछ पाए कि ये वर्टिकल ड्रिलिंग जो सोलह दिन बाद शुरू हुई वो पहले क्यों नहीं शुरू हो गई?
ड्रिलिंग मशीन के रिप्लेसमेंट पार्ट्स के लिए घंटों इंतजार क्यों करना पड़ा? रेस्क्यू ऑपरेशन की सही प्लानिंग क्यों नहीं की गई? रेस्क्यू के लिए अब भी विदेशी विशेषज्ञों और मशीनों पर निर्भर क्यों रहना पड़ रहा है? इतने सालों की सत्ता में विश्वगुरु ने क्या कर दिया है? भारत को दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने का क्या फायदा जब दो हफ्ते तक हम अपने लोगों को सुरंग से निकाल नहीं पाए? दोस्तों, अपनी इसी चरण चुंबन चाटुकारिता की वजह से Godi Media अपनी क्रेडिबिलिटी खो चुका है। आपको क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में लिख कर बताइए। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।